नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। बात करने वाले हैं विप्रो लिमिटेड के बारे में। देखिए, स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को अच्छे खासा मोमेंटम आज देखने को मिल रहा है। बल्कि अगर टोटल मार्केट की बात करेंगे उसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है, ऊपर के लेवल से गिरावट हम लोगों को बाजार के अंदर इस समय जारी है। तो देखिए, ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न भी आपको काफ़ी सारे शेयर्स के अंदर इस समय दिखाई दे रहे होंगे। तो अगर विप्रो कंपनी की बात करें तो आज के दिन जिस तरीके से मोमेंटम हम लोग को दिखाई दे रहा है, एक न्यूज़ निकल के आ रही है और आपको पता है कि देखिए, खबरों के आधार पर हमें अक्सर बाजार के अंदर रिएक्शन देखने को मिलता है। जिस तरीके से विप्रो कंपनी के अंदर अभी आपको जो है रिएक्शन देखने को मिल रहा है। देखिए, टोटल मार्केट के जो सेंटिमेंट्स हैं वो हम लोगों को कोरोना वायरस की वजह से कभी ऊपर की तरफ मूव करते हुए नजर आते हैं, कभी जो है नीचे की तरफ जो है हम लोग गिरते हुए नजर आते हैं। तो फिलहाल में आपने देखा कि जिस तरीके से मार्केट का रुख जो है आपको ऊपर ऊपर की तरफ दिखाई दिया था, तो आज आपको टोटल मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। और वैसे भी आप जानते हैं कि हफ्ते का आखिरी ट्रेडिंग सेशन है, तो कहने का मतलब है कि अब जो भी कुछ हम लोगों को कहानी देखने को मिलेगी वो दो दिन के बाद यानी कि मंडे के कारोबार में देखने को मिलने वाली है। अब देखिए, अगर विप्रो कंपनी की बात करें तो रुझान पॉजिटिव है। पिछले एक महीने से लगातार अच्छा खासा मोमेंटम हमें विप्रो कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। नीचे के लेवल से अगर बात करें तो ये स्टॉक से लगभग चार सौ रुपये से लेकर और पाँच सौ रुपये से भी ऊपर के चार्ट पैटर्न बनाता हुआ नजर आया। एक तरफा चाल जो है आपको इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है और मात्र एक महीने में लगभग बीस परसेंट की इसके अंदर हम लोगों को जंपिंग देखने को मिली है। इसी तरीके से पिछले छः महीने में लगातार जो है रिकवरी के संकेत प्राप्त होने, अड़तालीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न बनते हुए नजर आए हैं। एक साल का भी यही हाल है दोस्तों, लगातार जो है तेजी के संकेत हमें कंपनी के अंदर बनते हुए नजर आ रहे हैं और हमारा पैसा लगभग ढाई गुना से भी ज़्यादा ये कंपनी करती हुई नजर आ रही है। अब सबसे बड़ी सब बात जो है निकल के ये आ रही है कि क्या इसके अंदर अभी भी खरीदारी करने का वक्त है या फिर स्टॉक्स के अंदर गिरावट होने देते हैं, एक गिरावट हो जाएगी तब जो है हम इसके अंदर खरीदारी कर सकते हैं। तो रुझान पॉजिटिव चल रहा है, एक साल, दो साल, पाँच साल लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला। देखिए मैक्सिमम चार्ट देखें तो इससे पहले लगभग जब ये कंपनी एनएससी बीएसई में लिस्ट हुई थी तो शुरुआती दौर में अच्छे खासे लेवल्स हम लोगों को देखने को मिले थे सन दो हज़ार के आसपास। उसके बाद में लगातार गिरावट का सेंटीमेंट्स बनता रहा, बट धीरे धीरे करके सही वापस से अच्छा खासा मोमेंटम हमेशा हमें इसके अंदर देखने को मिलता रहा है। और अभी अगर देखें तो अच्छा खासा रुझान भी देखने को मिल रहा है। देखिए, एक चीज़ आपको कभी भी नहीं भूलनी चाहिए, स्टॉक मार्केट के अंदर जो असली खेल खेला जाता है वो प्रमोटर्स के द्वारा, एफ I S के द्वारा, डी I S के द्वारा और बाकी बड़े-बड़े जो दिग्गज होते हैं उनके द्वारा खेला जाता है। देखिए, प्रॉफिट बुकिंग कब देखने को मिलेगी किसी को कुछ नहीं पता, कितना माल जो है और खरीदने वाले हैं और कब ये बिकवाली स्टार्ट करते हैं, तो इसके पीछे भी कुछ रीजन जो है निकल के नहीं आता है। तो दोस्तों उतना ही माल खरीदिएगा जितना कि आप होल्ड कर सके। देखिए, इंट्राडे के दौरान कई बार आप ज़्यादा क्वांटिटी खरीद लेते हैं, तो इसलिए कम से कम क्वांटिटी ही खरीद कर चलिएगा और अगर आप उन्हें होल्ड कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर स्टॉक्स के अंदर ज़्यादा गिरावट आपको देखने को मिलती है, देखिए तैयारी आपको करके चलनी है कम से कम दो सौ रुपये तक, तो अगर ये स्टॉक्स नीचे दो सौ रुपये तक भी चले जाएगा तब भी आपको बिल्कुल भी डर नहीं लगेगा कि मैं इसके अंदर खरीदारी कर सकता हूँ, आराम से जो है माल डालकर लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ सकता हूँ, एक साल, दो साल, पाँच साल तक भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, इतना ही पैसा ट्रेडिंग अकाउंट में डालिएगा जितना कि आपको जो है ज़रूरत नहीं है उस पैसे की।
और अगर वो किसी कारण से पैसा आपका जो है ब्लॉक भी हो जाता है, किसी स्टॉक्स के अंदर फंस भी जाता है, तो आप उसे लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं। मान के चल सकते हैं कि आपने कोई पैसा कोई एफडी कर रखी है, तो इस पर्पज से जो है आपने स्टॉक मार्केट के अंदर डाला हुआ है, तो यही सारी रणनीतियों के साथ में आपको स्टॉक मार्केट के अंदर काम करना चाहिए। देखिए स्टॉक्स के अंदर तेजी का माहौल है, तो एक बड़ी खबर निकल के आ रही है और उस बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट इस समय हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा है। देखिए जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो क्वार्टर रहा था, मैं बात कर रहा हूँ क्यू फोर की, तो एक जनवरी से लेकर इकतीस मार्च तक का जो डेटा था वो अपडेट हो चुका है और उसकी अर्निंग जैसे कि आप जानते हैं कि वीडियो के माध्यम से हमने आपको बताई है। तो कई बार क्या है कि आपको एक्शन देखने को मिलता है, काफ़ी सारी कंपनियों के नतीजे भी इस समय हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। तो अब तैयारी करके चलते हैं अगले क्वार्टर की, यानी कि क्यू वन की। तो ये जो अगला वाला क्वार्टर होने वाला है ये एक अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है और ये हमारा जून के एंड तक रहने वाला है। तो इसके जो रिजल्ट हम लोगों को दिखाई देंगे वो या तो संभवतः जुलाई के अंदर दिखाई देंगे या फिर हो सकता है कि अगस्त तक जो है इसके नतीजे हम लोगों को आते हुए दिखाई दें। बट दोस्तों उससे पहले हम लोगों को तैयारी करके चलनी पड़ेगी, क्योंकि हो सकता है कि जिस, जिस तरीके से अभी ये स्टॉक्स लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, तो हो सकता है कि और भी ग्रोथ हमें इस क्वार्टर में कंपनी के अंदर देखने को मिले। तो ये यहाँ से लगभग जो है छः सौ, साढ़े छः सौ, सात सौ कहीं भी जाता हुआ नजर आए, या ये भी हो सकता है कि ये स्टॉक्स आपको जो है नीचे लगभग दो सौ, ढाई सौ रुपये के आसपास तक भी मूव होता नजर आए। तो दोनों तरफ की हमें तैयारी करके चलनी है। तो फिलहाल में दोस्तों कंपनी की तरफ से जो रिपोर्ट हम लोगों को इस समय प्राप्त हो रही है, इन्होंने Q one revenue growth guideline यहाँ पे दी है और मानकर चल रहे हैं कि जिस तरीके से अब तक हमने इसके अंदर ग्रोथ देखी है क्वार्टर थर्ड में और क्वार्टर फोर में, तो आगे भी लगभग क्यू वन के अंदर भी जो है अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। तो कंपनी ने क्या कहा है पूरी तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं। तो एक सीक्वेंसली रेंज मान के चल रहे हैं कि लगभग आठ से दस परसेंट का उछाल हम लोगों को देखने को मिल सकता है जून क्वार्टर के अंदर। उन्होंने यहाँ पे एक बात बताई है कि एक रेंज मानकर चल रहे हैं कि लगभग 2.3 बिलियन डॉलर के आसपास से लेकर और 2.36 बिलियन डॉलर के आसपास तक ये रहने का जो अनुमान लगाया जा रहा है। तो फिलहाल में ग्रोथ का अनुमान लगता हुआ नजर आ रहा है और आपने देखा कि क्यू फोर के अंदर भी बड़ा एक्शन आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो लिहाजा जो है थोड़ा सा जिस तरीके से IT कंपनियों के अंदर बाकी में भी आपको उछाल देखने को मिल रहा है, अर्निंग्स जो है काफ़ी अच्छी खासी निकल के आ रही है, तो हो सकता है इसके अंदर हम लोगों को और भी अच्छे खासे लेवल देखने को मिले। बट दोस्तों आपको एक चीज़ कभी भी नहीं भूलनी चाहिए, अगर आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए फ्यूचर बनाना चाहते हैं, देखिए एक स्टॉक्स ऐसा होता है कि आपको लेके दस परसेंट, पाँच परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, जितना आप सोच भी नहीं पा रहे होंगे उतना भी आपको रिटर्न कमा के दे सकता है। तो कितना एक्शन आपको कंपनी के अंदर देखने को मिलेगा, कितनी ग्रोथ हम लोगों को देखने को मिलेगी, या फिर हो सकता है कि जिस तरीके से कोविड की वजह से हम लोगों को दिक्कतें इस समय देखने को मिल रही हैं, तो ये कंपनियां नीचे भी जाती हुई नजर आ सकती हैं। बट आपको ये चीज़ सोच के चलनी है कि जिस तरीके से तीन महीने आपके सामने निकल के आ रहे हैं, तो आपको हर महीने या फिर जब भी आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलती है तो आप कुछ क्वांटिटी इसके अंदर ऐड करते हुए जा सकते हैं। और प्रोस्पेक्टस आप अपना रख सकते हैं कि तीन महीने में आपको जो है अच्छा खासा मोमेंटम जैसे ही देखने को मिलेगा तो आपके कम से कम जो है इतने तो रिटर्न बन जाए कि जितने आपको एक म्यूचुअल फंड भी जो है नहीं कमा के दे सकता। अप्रोक्सीमेट मान के चलते हैं कि लगभग बीस परसेंट के आसपास म्यूचुअल फंड जो है आपको कमा के देता है, तो हो सकता है कि उससे ज़्यादा के रिटर्न जो है आपके इस क्वार्टर में बनते हुए नजर आए। तो आपको कम से कम क्वान्टिटी ही इसके अंदर होल्ड करनी है, ज़्यादा क्वांटिटी आपको होल्ड नहीं करनी है और आपको ऊपर की तैयारी नहीं दोस्तों, नीचे की तैयारी करके चलनी है।
स्टॉक्स के अंदर उम्मीद कीजिएगा कि नीचे जिस भी लेवल पे आपने खरीदारी की है, स्टॉक्स अगर नीचे अच्छा खासा गिरता हुआ नजर आता है तो आपके लिए एक गुड अपॉर्चुनिटी होगी। वापस से जैसे ही स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को मोमेंटम देखने को मिलेगा तो वापस से अच्छे खासे रिटर्न भी आपके बनने वाले हैं। देखिए छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, कई बार बड़ी बन जाती हैं। तो 2016 से लेकर अगर अब तक की स्थिति देखें तो हर साल जो है ग्रोथ आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। मैं बात कर रहा हूँ रेवेन्यू की, तो ये जो आंकड़े हैं इस, इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ये करोड़ के अंदर हैं। तो 2016 में लगभग इक्यावन हज़ार दो सौ चवालीस करोड़ के आसपास रेवेन्यू हम लोगों को दिखाई दे रहा था। उसके बाद से लगातार जो है वृद्धि देखने को मिल रही है, पचपन हज़ार करोड़, चौवन हज़ार करोड़, उनसठ हज़ार करोड़, इकसठ हज़ार करोड़। इक्का दुक्का साल था जिसके अंदर गिरावट देखने को मिली, बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम हम लोगों को ऊपर की तरफ ही दिखाई दे रहा है। इसी वजह से आगे और जो है ग्रोथ का अनुमान जो है कंपनी लगा के चल रही है। माना यह जा रहा है कि ग्रोथ जो है इसी तरीके से बढ़ती हुई नजर आएगी। ये ईयर ऑन ईयर बेसिस का डेटा था। अब अगर मैं बात करूं अगले क्वार्टर की, तो देखिए दिसंबर 2020 में लगभग 15,670 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा था रेवेन्यू। उसके बाद एक सोलह हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। उससे पहले देखें तो पंद्रह हज़ार छियानवे करोड़ था, उससे पहले चौदह हज़ार नौ सौ बाईस करोड़ था। तो लगभग पिछले चार क्वार्टर से ग्रोथ लगातार जारी है, ऊपर की तरफ भी मूव करता हुआ नजर आ रहा है। और अनुमान यही लगाया जा रहा है कि आगे और भी जो है हमें ग्रोथ इसके अंदर अगले क्वार्टर में यानी कि जो है जून 2021 के अंदर देखने को मिलने वाली है। तो अनुमान लगाकर चल रहे हैं कि जिस वजह से स्टॉक्स के अंदर भी हम लोगों को ऊपर के लेवल देखने को जरूर मिल सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट डेटा मैं आपके सामने रखने वाला हूं। देखिए हर क्वार्टर में जो है आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स अपडेट होती हुए नजर आती हैं। तो अगर मार्च 2021 की बात करते हैं तो इस समय प्रमोटर्स की स्थिति दिखाई दे रही है, लगभग 73% के आसपास इनकी होल्डिंग बनी हुई है। इससे पहले लगभग 74% के आसपास थी, यानी कि इस क्वार्टर में आपको प्रमोटर्स के द्वारा जो शेयर्स हैं वो कम दिखाई दे रहे होंगे। बट अगर देखें दूसरी ओर एफ I S ने लगातार खरीदारी की है। कोरोना का टाइम था, कोरोना स्टार्ट हुआ था, लगातार जो है एफ I S की तरफ से हम लोग को खरीदारी देखने को मिली थी। और लगभग जून 2020 में अगर देखें स्थिति तो सात दशमलव आठ चार परसेंट के आसपास आपकी इनकी होल्डिंग दिखाई दे रही है, लगातार बढ़ोतरी देखने को मिली है। और अगर अभी देखें तो लगभग नौ दशमलव दो एक परसेंट के आसपास आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। देखिए जिस तरीके से कंपनी के अंदर हमें लगातार उछाल देखने को मिल रहा है, बिजनेस मोमेंटम हाई दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं एफ एस डी एस को लग रहा है कि ग्रोथ और भी देखने को मिलेगी और भी ये स्टॉक्स हम लोग को ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ सकता है। बट अगर देखें तो दोस्तों डी I S की तरफ से हमें किस तरीके के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। देखिए रुझान एक तरफा अगर देखें तो हम लोगों को थोड़ा बहुत नेगेटिव देखने को मिल रहा है, पर फिर भी मोमेंटम हम लोग को हाई दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए अगर सितंबर 2020 की होल्डिंग देखें तो छह दशमलव चार नौ परसेंट के आसपास थी। उसके बाद गिरावट देखने को मिली थी दिसंबर 2020 में लगभग छह दशमलव जीरो आठ परसेंट के आसपास। वापस से ट्रैक जो है हम लोगों को ऊपर की तरफ ही मूव करता हुआ नजर आ रहा है। छह दशमलव एक पाँच परसेंट के आसपास जो है होल्डिंग इस समय बनती हुई नजर आ रही है। दोस्तों अगर आप नए हैं, डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, यानी कि होल्डिंग पे ये किसी भी तरीके का आपसे चार्ज नहीं लेते हैं।
और वैसे भी अगर देखा जाए तो अभी फ़िलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर चल रहा है, अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है, यानी कि आपको अकाउंट ओपन करने के लिए कोई भी चार्ज नहीं देना है। तो अगर आप इसके अंदर डीमैट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.